हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 31 अगस्त से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों, ये जो उत्तर प्रदेश daily current affair का वीडियो है ये यूपी के सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जैसे यूपीपीएससी है, RO ARO है, उत्तर प्रदेश शिक्षक भर्ती यानी सुपर टेट, इसके अलावा आपका जो आने वाला एग्जाम है UPPET, तो इन सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उत्तर प्रदेश की किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को रेगुलर जरूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहले हम छोटा सा टॉपिक जो है, अ, रिवाइज करेंगे रामसर स्थल का। तो दोस्तों, रामसर स्थल क्या है? तो दोस्तों 1971 में, याद रखेंगे 1971 में एक संधि हुई थी आर्द्र भूमि के संरक्षण और उसके प्रबंधन के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संधि हुई थी। और ये जो संधि है वो कहाँ पर हुई थी? तो ईरान का एक शहर है रामसर में। ध्यान रखेंगे आप, एक रामसर शहर है जहां पर ये संधि हुई थी 1971 में। ठीक है, तो इसी वजह से इस संधि को क्या कहा जाने लगा? रामसर संधि। और दोस्तों, इस संधि के तहत जो आर्द्र भूमि, जो आर्द्र भूमि इस संधि के तहत जोड़ी जाती हैं उन्हें रामसर साइट्स कहा जाता है। अब आर्द्र भूमि क्या है? तो आर्द्र भूमि किसे कहा जाता है? जैसे कोई दलदल है, नदियां हैं, झीलें हैं, डेल्टा है, बाढ़ के मैदान हैं, चावल के खेत हैं, समुद्री क्षेत्र हैं, इसके अलावा तालाब है, कोई जलाशय है, तो ऐसे स्थानों को आर्द्र भूमि कहा जाता है। इंग्लिश में क्या कहते हैं आर्द्र भूमि को? तो वेटलैंड्स इंग्लिश में कहा जाता है। अब दोस्तों क्वेश्चन आपको कौन-कौन से याद रखने हैं यहाँ से, तो याद रखेंगे कि वर्तमान में भारत में रामसर साइट कितनी है, तो याद रखेंगे यहाँ से भारत में रामसर साइट कितनी है, तो 75। अभी जो है 13 अगस्त को, याद होगा आपको कल की वीडियो में बताया था कि 13 अगस्त को जो है 11 रामसर साइट जोड़ी गई इंडिया की, तो 75 इंडिया में अभी जो है वर्तमान में रामसर स्थल हो गए हैं। ठीक, इसके अलावा ध्यान रखेंगे आप कि भारत का सबसे बड़ा जो रामसर स्थल है, याद रखेंगे आप, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा रामसर स्थल, रामसर स्थल कौन सा है? तो याद रखेंगे आप पश्चिम बंगाल का सुंदरबन, सुंदरबन ये जो है सबसे बड़ा रामसर स्थल है इंडिया का। इसके अलावा ध्यान रखेंगे कि भारत का प्रथम जो रामसर स्थल है उसे जो है कौन सा चुना गया था रामसर स्थल के रूप में, किसे मान्यता दी गई थी? तो भारत का जो पहला, याद रखेंगे आप, फर्स्ट, फर्स्ट जो रामसर आपकी साइट थी वो कौन सी थी, तो याद रखेंगे आप रामसर साइट कौन सी थी, तो ये थी आपकी चिल्का झील, चिल्का, चिल्का झील। और जो चिल्का झील है ये कहाँ पे है, तो ये है ओडिशा में, ध्यान रखेंगे ओडिशा की चिल्का झील। और इसके अलावा राजस्थान के केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, केवला देव, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क, ठीक, याद रखेंगे ये कहाँ पर है, ये राजस्थान में है। तो ये जो है भारत की प्रथम रामसर स्थल के रूप में इनको जो है मान्यता दी गई थी। तो काफी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन कि अगर पूछा जाए कि भारत का पहला रामसर स्थल कौन से थे, तो दो थे आपके, एक चिल्का झील और एक था केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। जो चिल्का झील है वो उड़ीसा में और जो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है ये राजस्थान में। इसके अलावा दोस्तों एक क्वेश्चन और ध्यान रखेंगे, अगर पूछा जाए कि दुनिया की सबसे ज्यादा रामसर साइट किस देश में है, तो याद रखेंगे आप यूनाइटेड किंगडम, यूके में जो है सबसे ज्यादा रामसर साइट्स हैं और कितनी हैं, तो 175 रामसर साइट्स हैं यूके में। तो ये क्वेश्चन आप याद रखेंगे रामसर साइट से रिलेटेड। और दोस्तों अब हम देखेंगे हमारे उत्तर प्रदेश में रामसर साइट कितनी है, तो हमारे उत्तर प्रदेश में रामसर स्थलों की संख्या 10 हो गई है। और कौन कौन से हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपरी गंगा नदी, ब्रजघाट से नरौरा खिंचाव, नवाबगंज पक्षी अभयारण्य उन्नाव का, सांडी पक्षी अभयारण्य हरदोई का, समसपुर पक्षी अभयारण्य रायबरेली का, समन पक्षी अभयारण्य मैनपुरी का, पार्वती अर्गा पक्षी अभयारण्य गोंडा में है, सरसई नावर झील ये इटावा में है, सुर सरोवर झील या इसे कीथम झील भी कहते हैं ये आगरा में है, हैदरपुर वेटलैंड नवा वेटलैंड था यूपी का, और दसवां जो जोड़ा गया वो है बखीरा वन्यजीव अभयारण्य संत कबीर नगर में। तो ये हमारे उत्तर प्रदेश के रामसर स्थल हैं टोटल 10, तो सभी आप याद रखेंगे। अब चलिए शुरू करते हैं करंट अफेयर्स का सेशन। तो आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के महान खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद की जयंती के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो 29 अगस्त को जो है राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, काशी की बेटी सुमेधा पाठक ने कोरिया के चांगवोन में खेले जा रहे वर्ल्ड शूटिंग पैरा स्पोर्ट विश्व कप में 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने रजत पदक जीता। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। दोस्तों उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट वन ईयर की अगर आपको PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इसकी PDF ebook डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट सिक्स मंथ की PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों अगर इसे डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात में डिजिटल मैन ओम प्रकाश का जिक्र किया, उनका संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? तो इनका संबंध उन्नाव से है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की? तो अभी जो है राहुल शर्मा ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है। अगला क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने मीट द चैंपियन पहल का आयोजन किया? तो खेल मंत्रालय ने। अगला क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ के नए अध्यक्ष कौन बने? तो अभी जो है आदिल सुमरीवाला, ये भारतीय ओलंपिक संघ के नए अध्यक्ष बन गए हैं। अगला क्वेश्चन है, तटीय स्वच्छता अभियान को बढ़ावा देने के लिए किस नई वेबसाइट की शुरुआत की गई है? तो स्वच्छ सागर नाम से एक वेबसाइट शुरू की गई है। अगला है, गुजरात के किस शहर में 300 मीटर लंबे अटल ब्रिज का उद्घाटन किया गया? तो कहां पे किया गया? ध्यान रखेंगे अहमदाबाद में। अगला क्वेश्चन है, यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट कहां शुरू हुआ? तो ये शुरू हुआ है न्यूयॉर्क में। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा। तो दोस्तों ये कल के क्वेश्चंस थे जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने त्रिपुरा में नील हरित शैवाल की नई प्रजाति की पहचान की है? तो किस विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने? ध्यान रखेंगे बीएचयू, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने। दोस्तों बीएचयू के जो वनस्पति विज्ञान विभाग के शोधकर्ता हैं, ध्यान रखेंगे बीएचयू के वनस्पति विज्ञान विभाग के शोधकर्ता हैं, तो उनकी टीम ने त्रिपुरा में साइनोबैक्टीरिया यानी कि नील हरित शैवाल की एक नई प्रजाति की पहचान की है। अब ये जो खोज की गई है तो विभिन्न तरह की जो प्रजातियां हैं उनके संरक्षण में ये मददगार होगी। और दोस्तों जो शोध की गई है किसके द्वारा शोध की गई है, तो एक बात यहाँ से ध्यान रखेंगे, जो बीएचयू के वनस्पति विज्ञान विभाग के शोधकर्ता हैं उनकी टीम ने इसकी खोज की है। अब दोस्तों इसकी जो शुरुआती तौर पर अध्ययन किया था तो वो किसने किया था नील हरित शैवाल का? तो शोध कर शोध छात्रा और त्रिपुरा की मूल निवासिनी थी सागरिका पाल, इनका नाम भी ध्यान रखेंगे सागरिका पाल। इन्होंने साल 2020 में इस अध्ययन की शुरुआत की थी। ये वनस्पति विज्ञान विभाग के डॉक्टर प्रशांत सिंह के मार्गदर्शन में पीएचडी कर रही हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो इन्होंने ही जो है साल 2020 में इस अध्ययन की शुरुआत की थी और अभी जाकर के जो है इसकी खोज की गई है, पहचान की गई है। साइनोबैक्टीरिया वे जीव हैं जो पृथ्वी के ऑक्सी ऑक्सीजनीकरण के लिए जिम्मेदार हैं। तो ये ध्यान रखेंगे आप कि जो नील हरित शैवाल है इसकी एक नई प्रजाति की पहचान जो है किसने की है, तो बीएचयू के वनस्पति विज्ञान विभाग के शोधकर्ताओं की टीम ने इसकी खोज की है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा अयोध्या में छठे दीपोत्सव में कितने दीप जलाए जाएंगे? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, चौदह लाख पचास हजार। दोस्तों अयोध्या में छठे दीपोत्सव की तैयारियां जो है वो शुरू कर दी गई और 23 अक्टूबर को इस बार रामनगरी में कितने दीप जलाए जाएंगे? तो चौदह लाख पचास हजार दीप इस बार जलाए जाएंगे। और दोस्तों इस बार भी गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया जाएगा। इससे पहले 2021 में याद होगा आपको नौ लाख इकतालीस हजार पांच सौ इक्यावन दीप जो है वो राम की पैड़ी में जलाए गए थे और एक विश्व रिकॉर्ड बनाया गया था। अब दोस्तों ये जो 2021 में विश्व रिकॉर्ड बना था राम की पैड़ी पर नौ लाख इकतालीस हजार पांच सौ इक्यावन दीपों का, इसे तोड़ा गया। कब तोड़ा गया? तो महाशिवरात्रि पर धर्मनगरी उज्जैन में जो है छिप्रा शिप्रा नदी के तट पर ग्यारह लाख इकहत्तर हजार अठहत्तर दीप जलाए गए और इस रिकॉर्ड को तोड़ा गया। अब फिर से जो है नया रिकॉर्ड बनेगा, विश्व रिकॉर्ड बनेगा और 23 अक्टूबर को जो है चौदह लाख पचास हजार दीप जलाए जाएंगे रामनगरी में।
तो ध्यान रखेंगे यहाँ से कितने का रिकॉर्ड बनेगा, चौदह लाख पचास हजार दीप जलाने का, और वो कहाँ पर, तो रामनगरी यानी कि अयोध्या में 23 अक्टूबर के दिन। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के संभल में सोने से भगवान गणेश की कितने फीट लंबी अद्भुत प्रतिमा बनाई जा रही है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, 18 फीट ऊंची। दोस्तों उत्तर प्रदेश के संभल में इस बार जो गणेश चतुर्थी होगी तो उसमें आ, सोने से भगवान गणेश की अद्भुत प्रतिमा बनाई जा रही है और ये जो प्रतिमा है ये 18 फीट लंबी होगी। ये जो प्रतिमा है इसके बनाने में 50% सोने का इस्तेमाल किया जाएगा और इसके अलावा 50% बाकी धातुओं का इसमें इस्तेमाल किया जाएगा। अगर लागत की बात की जाए तो यहाँ पर कोई एक्यूरेट जो है बताया नहीं गया, तो लगभग इसका जो खर्चा है वो करोड़ों रुपए में इसका खर्चा आने वाला होगा। दोस्तों हर साल संभल के चंदौसी में भगवान गणेश का मेला लगता है। गणेश चतुर्थी के पंद्रह दिन पहले ही चंदौसी में मेला लगाया जाता है और इस दौरान भगवान गणेश की भव्य शोभा यात्रा भी निकाली जाती है। तो याद रखेंगे कि उत्तर प्रदेश के संभल में इस बार गणेश चतुर्थी पर सोने से भगवान गणेश की एक अद्भुत प्रतिमा बनाई जाएगी और ये जो प्रतिमा है वो कितने फीट लंबी होगी, तो 18 फीट ये लंबी होगी। ठीक, तो यहाँ से आप याद रखेंगे संभल में ये प्रतिमा बनाई जाएगी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने? तो अभी जो है हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की गई और जो गौतम अडानी है ये दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। यहाँ पर आप इमेज देख सकते हैं, ये गौतम अडानी है, भारतीय उद्योगपति, ये जो है दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति बन गए। दोस्तों हाल ही में ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स की ताज़ा रैंकिंग जारी की गई, ठीक है, ध्यान रखेंगे ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स की। इसके अनुसार भारत के जो टॉप उद्योगपति हैं, भारत में ये अभी जो है नंबर एक पर हैं सबसे अमीर व्यक्ति, ठीक है, कौन है? गौतम अडानी। तो ये जो है दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। इनकी जो संपत्ति है वो बढ़कर के एक सौ सैंतीस दशमलव चार अरब डॉलर हो गई है। दोस्तों इन्होंने किसे पीछे छोड़ दिया? तो फ्रांस के बिलियनियर्स बर्नार्ड अर्नोल्ट को इन्होंने पीछे छोड़ दिया और अब इनसे आगे केवल और केवल दो व्यक्ति हैं, कौन है? तो अमेरिका के एलन मस्क और जेफ बेजोस, सिर्फ दो व्यक्ति इनसे जो है आगे हैं। दोस्तों ऐसा पहली बार हुआ है कि जब कोई एशियाई व्यक्ति ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के शीर्ष तीन में शामिल हुआ है, यानी अभी तक जो है एशिया से कोई भी ऐसा उद्योगपति नहीं था जो कि टॉप थ्री में शामिल हो सके। तो ऐसा पहली बार हुआ है जो गौतम अडानी है दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं, तो याद रखेंगे। और भारत के भी सबसे अमीर व्यक्ति कौन है वर्तमान में? तो गौतम अडानी। मुकेश अंबानी जो है दूसरे नंबर पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, मिस दिवा यूनिवर्स 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है Divita Roy. Option number C इसका करेक्ट होगा और यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं, ये मिस दिवा यूनिवर्स 2022 का खिताब जीतने वाली कर्नाटक की रहने वाली हैं दिविता रॉय। इन्होंने 28 अगस्त को एक स्टार स्टडेड इवेंट में मिस दिवा यूनिवर्स 2022 का खिताब जीता।
मिस यूनिवर्स जो 2021 की थी, कौन? हरनाज संधू। इन्होंने दिविता को अपने उत्तराधिकारी के रूप में ताज पहनाया, यानी कि जो आपका साल 2022 का मिस यूनिवर्स की प्रतियोगिता होगी, इकहत्तरवीं होगी ये मिस यूनिवर्स की प्रतियोगिता साल 2022 में, तो उसमें जो ये दिविता है ये भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। इसी तरह से इसी वजह से जो हरनाज संधू है उन्होंने क्या किया, उत्तराधिकारी के रूप में ताज पहना, यानी कि ये भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी साल 2022 में। हरनाज संधू अगली मिस यूनिवर्स विजेता को ताज पहनाएँगे, क्योंकि जो मिस यूनिवर्स होती हैं वो जो है अगले जो मिस यूनिवर्स का खिताब जीती हैं वो उन्हें ताज पहनाती हैं। तो इसी तरह से जो भी मिस यूनिवर्स का विजेता होगा साल 2022 में तो उसे ताज कौन पहनाएगा, तो साल 2021 की मिस यूनिवर्स यानी कि हरनाज संधू। तो यहाँ से ध्यान रखें क्वेश्चन कि जो दिविता रॉय हैं इन्होंने कौन सा खिताब जीता है, तो मिस यूनिवर्स, मिस दिवा यूनिवर्स 2022 का खिताब इन्होंने जीता है दिविता रॉय ने, और ये कहाँ की है, तो कर्नाटक की ये रहने वाली है। और साल 2021 की मिस यूनिवर्स का खिताब किसने जीता था, तो वो भी ध्यान रखेंगे, हरनाज संधू ने जो है साल 2021 का कौन सा खिताब जीता था, मिस यूनिवर्स का। इसी के साथ ध्यान रखेंगे मिस वर्ल्ड 2021, सॉरी 2022 का खिताब किसने जीता, तो कैरोलिना बिलावस्का जो है ये साल 2022 की मिस वर्ल्ड खिताब जीतने वाली हैं। तो यहां से तीनों क्वेश्चन ध्यान रखेंगे, मिस यूनिवर्स 2021 की विजेता हरनाज संधू, मिस वर्ल्ड 2022 की विजेता कैरोलिना बिलावस्का और मिस दिवा यूनिवर्स 2022 की विजेता दिविता रॉय। अगला क्वेश्चन है, विश्व कैडेट जूडो चैंपियनशिप 2022 में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी, तो ये बन गई हैं लिंथोई चनम्बम। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट होगा और यहां पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं। दोस्तों भारतीय जूडो खिलाड़ी हैं लिंथोई चनम्बम, इन्होंने इतिहास रचा और बोस्निया के साराजेवो में महिलाओं के 57 किलोग्राम वर्ग में विश्व कैडेट जूडो चैंपियनशिप 2022 में स्वर्ण पदक जीता। 16 वर्षीय हैं ये, 16 वर्ष इनकी एज है और ये किसी भी वर्ग में विश्व जूडो चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय बन गई हैं। तो क्वेश्चन जो है अपने आप में मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे कि विश्व जूडो चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय कौन बन गई है किसी भी वर्ग में, तो ये बन गई हैं लिंथोई चनम्बम, जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता। कौन सी प्रतियोगिता में जीता, तो ध्यान रखेंगे विश्व जूडो चैंपियनशिप में। ठीक, विश्व जूडो चैंपियनशिप में इन्होंने प-, ये हिस्सा लिया और कौन सा मेडल जीता, तो गोल्ड मेडल जीता और गोल्ड मेडल जीतने वाली ये पहली भारतीय बन गई है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 950 विकेट पूरे करने वाले पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं, तो कौन बन गए हैं? ऑप्शन नंबर डी यहां पर करेक्ट हो जाएगा, जेम्स एंडरसन। यहां पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं, जेम्स एंडरसन है और इन्होंने एक नया रिकॉर्ड बनाया है। दोस्तों इंग्लैंड के जो जेम्स एंडरसन हैं इन्होंने एक नया रिकॉर्ड बनाया, कौन सा? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 950 विकेट पूरे करने वाले सबसे तेज गेंदबाज ये बन गए हैं। हालांकि 950 विकेट और भी खिलाड़ियों ने पूरे किए हैं, इनसे ज़्यादा भी किए हैं, लेकिन इन्होंने सबसे तेज 950 विकेट पूरे किए हैं। तो यहाँ पर ये डिफरेंस रहेगा थोड़ा। तो उन्होंने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टेस्ट के तीसरे दिन ये उपलब्धि जो है हासिल की है। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के ग्लेन मैकग्रा नौ सौ उनचास जिन्होंने विकेट हासिल किए थे, तो उनका रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे सफल गेंदबाज श्रीलंकाई स्पिन जादूगर मुथैया मुरलीधरन हैं, जिन्होंने एक हज़ार तीन सौ सैंतालीस विकेट लिए। इसके बाद दिवंगत ऑस्ट्रेलियाई स्पिन महान शेन वॉर्न, जिन्होंने 1001 विकेट लिए। और भारत की अगर बात करें तो भारतीय स्पिन महान अनिल कुंबले, जिन्होंने नौ सौ छप्पन विकेट लिए हैं। ठीक, तो ये चीज़ है यहाँ पे कि 950 से अधिक भी विकेट लिए हैं कई सारे खिलाड़ियों ने, लेकिन इनका जो रिकॉर्ड बना है वो क्या बना है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 950 विकेट पूरे करने वाले सबसे तेज गेंदबाज, यानी कि सबसे कम समय में इन्होंने जो है ये विकेट पूरे किए हैं 950। अब दोस्तों ये जो जेम्स एंडरसन हैं, इनके नाम पर एक और रिकॉर्ड है, कौन सा? तो ये लास्ट पॉइंट याद रखेंगे, 600 से अधिक टेस्ट विकेट लेने वाले एकमात्र ये तेज गेंदबाज हैं। ठीक, क्या है? टेस्ट विकेट लेने वाले 600 से अधिक। अगला क्वेश्चन है बी डब्ल्यू एफ यानी कि badminton world federation, full form ध्यान रखेंगे। तो विश्व चैंपियनशिप 2022 में पुरुष एकल खिताब किसने जीता? तो ये जीता है ऑप्शन नंबर ए यहां पर करेक्ट हो जाएगा, विक्टर एक्सेल्सन ने। यहां पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं। बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीतने वाले। दोस्तों डेनमार्क के जो विक्टर एक्सेल्सन हैं, इन्होंने B W F, B W F यानी कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन में विश्व चैंपियनशिप 2022 में पुरुष एकल का खिताब इन्होंने अपने नाम पर किया। और दोस्तों इन्होंने एक नया रिकॉर्ड बनाया। क्या रिकॉर्ड बनाया कि इस जीत के साथ एक्सेल्सन अब एक साथ ओलंपिक, विश्व championship, BWF world tour final और पिछले तीन सुपर 1000 खिताब अपने नाम पर ये कर चुके हैं। उन्होंने 2017 में ग्लासगो में विश्व खिताब का भी दावा किया था। तो ये चीज है इनके नाम पर, ध्यान रखेंगे। एक साथ ओलंपिक, विश्व champion, BWF world tour final और पिछले तीन सुपर 1000 खिताब ये जो है अपने नाम पर कर चुके हैं। लगातार ये सारे रिकॉर्ड इनके नाम पर बने हैं, तो ध्यान रखेंगे आप। हाल ही में उन्होंने क्या आ, कौन सा पुरस्कार जीता? तो बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप 2022 में पुरुष एकल का खिताब इन्होंने जीता है विक्टर एक्सेल्सन ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में साइंस बिहाइंड सूर्य नमस्कार पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो श्री मुंजपारा ने इसका विमोचन किया है। दोस्तों श्री मुंजपारा कौन है? तो केंद्रीय आयुष राज्य मंत्री और महिला एवं बाल विकास राज्य मंत्री हैं डॉक्टर मुंजपारा महेंद्र भाई कालू भाई, ये इनका पूरा नाम है। तो इन्होंने ही एक पुस्तक है साइंस बिहाइंड सूर्य नमस्कार, इसका विमोचन किया है। दोस्तों अगर ये पूछा जाए कि ये जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखित है, किसके द्वारा इसको तैयार किया गया है, तो ये जो पुस्तक है इसका संकलन ए आई आई ए के स्वास्थ्य वृत्ति और योग विभाग द्वारा इसको तैयार किया गया है। ठीक, तो ध्यान रखेंगे आप कौन सी पुस्तक है, साइंस बिहाइंड सूर्य नमस्कार, और इसका विमोचन किसने किया, तो जो केंद्रीय आयुष राज्य मंत्री हैं और महिला एवं बाल विकास राज्य मंत्री हैं डॉक्टर मुंजपारा महेंद्र भाई कालू भाई। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो सभी लोग वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दसवां क्वेश्चन है, किस दूरसंचार कंपनी ने अक्टूबर 2022 में दिवाली तक 5G सेवाओं को शुरू करने की घोषणा की है? तो दोस्तों हमारे देश में 5 जो है जो है 5G जल्द ही लॉन्च होने वाला है और ये कब लॉन्च होगा, तो अक्टूबर 2022 में दिवाली तक 5G लॉन्च कर दिया जाएगा। ये घोषणा किसने की है, तो ये घोषणा की है रिलायंस जियो ने। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों भारत की जो सबसे बड़ी दूरसंचार कंपनी है रिलायंस जियो, इसने घोषणा की है कि कौन-कौन से शहरों में, तो दिल्ली है, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई में अक्टूबर 2022 में दिवाली तक 5G सेवाओं की शुरुआत कर दी जाएगी। और जियो ने यह भी घोषणा की है दिसंबर 2023 तक पूरे देश में इसे विस्तार और कवर करने की योजना है। ठीक, तो ध्यान रखेंगे कि हमारे देश में अक्टूबर 2022 तक यानी दिवाली तक जो है 5G सेवा शुरू हो जाएंगी और किन किन शहरों में, तो दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई में। ये घोषणा किसने की है, रिलायंस जियो ने। तो दोस्तों ये थे 31 अगस्त से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये रहा कल का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि उत्तर प्रदेश के किस शिक्षक का चयन शिक्षक पुरस्कार 2022 के लिए हुआ है, राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 के लिए हो। तो इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर बी था, खुर्शीद अहमद, और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो ये रहा आज का क्वेश्चन, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने? इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और दोस्तों सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर, और अगर चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.